Hello everyone, Drishti IAS के audio article programme में आपका स्वागत है और मैं हूं आतिफा। आज हम बात करेंगे currency in circulation पर। हमारा आज का ये आर्टिकल द हिंदू में छपी खबर currency in circulation now is almost double that in use just before demonetisation के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट्स भी शामिल है और साथ ही ये सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन के अर्थव्यवस्था खंड से जुड़ा है। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। हम सभी जानते हैं कि मुद्रा किसी भी अर्थव्यवस्था की गति का प्रमुख आधार होती है। ये अर्थव्यवस्था में विनिमय का महत्वपूर्ण साधन होती है और समाज में मुद्रा का प्रचलन सदियों से होता रहा है। हालांकि पुराने समय में इसका बड़े पैमाने पर इस्तेमाल नहीं होता था, बल्कि इसका इस्तेमाल विशेषकर व्यापारी वर्ग द्वारा किया जाता था। छोटे स्तर पर या ग्रामीण समाज में इसका चलन न के ही बराबर होता था, क्योंकि यहाँ वस्तु विनिमय प्रणाली का विशेष महत्व होता था। मगर वर्तमान दौर की अर्थव्यवस्था में मौजूद तमाम वस्तुओं व सेवाओं का मूल्य मुद्रा में ही तय होता है। आज मुद्रा के बिना किसी अर्थव्यवस्था की कल्पना करना संभव ही नहीं है। इस बात को परखने के लिए नोटबंदी सबसे अच्छा उदाहरण है। दरअसल नोटबंदी के दौरान जब प्रचलन वाली मुद्रा से लीगल टेंडर मनी का दर्जा छीन लिया गया तो मुद्रा के अभाव में पूरी अर्थव्यवस्था लगभग थम सी गई थी। कहने का मतलब ये है कि अर्थव्यवस्था में मुद्रा जितनी अधिक मात्रा में चलन में होती है, अर्थव्यवस्था का चक्र उतना ही तेज घूमता है। हाल ही में जब एक केस में पूर्व वित्त मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेस नेता ने सर्वोच्च अदालत को बताया कि अभी चलन में मुद्रा नोटबंदी से ठीक पहले प्रचलन में रही मुद्रा की लगभग दोगुनी है, तो ऐसे में इस बात पर पुनः चर्चा शुरू होने लगी कि ये चलन में मुद्रा या currency in circulation क्या है। इससे जुड़े हुए और भी कई पहलू हैं, मसलन मुद्रा, मुद्रा के प्रकार व मुद्रा के कार्य क्या होते हैं, currency in circulation में वृद्धि के क्या कारण रहे हैं और इसमें हो रही वृद्धि का देश पर क्या प्रभाव पड़ेगा और सरकार इसमें नियंत्रण लाने के लिए क्या-क्या कर रही है, वगैरह वगैरह। तो इन सभी को हम आगे विस्तार से समझेंगे, लेकिन पहले currency और currency in circulation पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो currency या मुद्रा विनिमय या भुगतान का माध्यम होती है। मुद्रा के जरिए सभी वस्तुओं व सेवाओं के मूल्य की माप की जाती है। इसके माध्यम से वस्तुएं और सेवाएं खरीदी व बेची जाती हैं और मुद्रा को उस वस्तु के रूप में परिभाषित किया जाता है जिसे विनिमय के माध्यम के रूप में समाज द्वारा सामान्य तौर पर अपनाया जाए और जो लेखा जोखा के इकाई के रूप में कार्य कर सके।
क्रय शक्ति को धारण कर सके और जिसे कर्ज चुकाने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। औद्योगिकीकरण व नगरीकरण के विकास ने मुद्रा के आधुनिक रूपों में currency यानी कागज के नोटों को सांकेतिक मुद्रा के रूप में विनिमय का माध्यम बनाया। वर्तमान में मुद्रा मूल्य का मापक, विनिमय का माध्यम, स्थगित भुगतानों की माप, मूल्य का संचय, मूल्य हस्तांतरण के साधन के अलावा साख का आधार तय करने में भी इस्तेमाल की जाती है। मुद्रा कई प्रकार की होती हैं, मसलन लेखा मुद्रा, वास्तविक मुद्रा, वैधानिक मुद्रा, ऐच्छिक या साख मुद्रा, सांकेतिक मुद्रा, प्रामाणिक मुद्रा व प्लास्टिक मनी आदि। इनमें लेखा मुद्रा ऐसी मुद्रा होती है जिसका इस्तेमाल लेन देन, कीमत, क्रय शक्ति और कर्ज की मात्रा तय करने में किया जाता है, जबकि वास्तविक मुद्रा वो होती है जो व्यवहार में नोटों एवं सिक्कों के रूप में चलन में होती है, जबकि वहीं वैधानिक मुद्रा वो है जो विधि या सरकारी आदेश पर चलन में लाई जाती है। इसके अलावा ऐच्छिक मुद्रा भी होती है जिसे भुगतान के माध्यम के रूप में अपनाना या न अपनाना पूरी तरह भुगतान पाने वाले की इच्छा पर निर्भर करता है। इसी कड़ी में सांकेतिक मुद्रा उसे कहते हैं जिसका आंतरिक धात्विक मूल्य उसके अंकित मूल्य से कम होता है। ठीक इसके विपरीत मुद्रा का वास्तविक एवं अंकित मूल्य बराबर हो तो उसे प्रामाणिक मुद्रा कहते हैं। सोने व चांदी के सिक्के प्रामाणिक मुद्रा के ही उदाहरण हैं। इसी तरह मुद्रा कई और प्रकार की भी होती है। एक ही मुद्रा एक साथ इनमें से कई गुणों को धारण कर सकती है। इसे भारतीय रुपया के संदर्भ में ऐसे समझिए कि रुपया लेखा मुद्रा के साथ साथ वास्तविक मुद्रा, वैधानिक मुद्रा व सांकेतिक मुद्रा भी है। भारत में चलन में मौजूद मुद्रा की माप करने के लिए इसे कई खंडों में बांटा गया है, जैसे M one, M two, M three, M four और एम नॉट आदि। इसकी गणना आरबीआई द्वारा की जाती है। M one, M two, M three और एम फोर मुद्रा आपूर्ति की गणना के लिए 1977 और उन्नीस सौ अट्ठानवे के बीच आरबीआई द्वारा उपयोग किए जाने वाले चार मौद्रिक योग थे। हालाँकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में माप के मानदंड बदल दिए गए थे और अब M naught, M one, M two और एम थ्री को माप का पैमाना बनाया गया। एम वन में जनता के पास मौजूद मुद्रा के साथ बैंकिंग प्रणाली के पास मांग जमा और आरबीआई के पास बैंकों की जमा राशियों के अलावा मौजूद सभी मुद्रा शामिल होती हैं। इसे संकीर्ण मुद्रा भी कहते हैं क्योंकि इसका आधार अन्य के मुकाबले सीमित होता है। वहीं एम टू में एम वन के साथ डाकघर में मौजूद बचत जमाएँ शामिल होती हैं, जबकि एम थ्री में एम वन के अलावा बैंकिंग प्रणाली के पास समय जमा यानी टाइम डिपॉजिट राशियाँ शामिल हैं। एम थ्री को व्यापक मुद्रा भी कहते हैं क्योंकि इसे वित्तीय संसाधनों की कुल राशि के रूप में भी जाना जाता है। एम थ्री पैसे की आपूर्ति का सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला संकेतक है। अब इस सब के बाद सवाल ये है कि चलन में मुद्रा के वृद्धि के कारण क्या हैं? तो पहला कारण तो नीतिगत खामियों को माना जा रहा है। चलन में मुद्रा को लेकर आरबीआई का तरलता प्रबंधन का काम गड़बड़ा गया है।
इसकी नकदी की मांग का अनुमान उभर रही वास्तविकताओं के अनुरूप नहीं है। बहु चैनल डिजिटल भुगतान या कैशलेस ऑनलाइन भुगतान, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के डिजिटलीकरण और बैंक जमा के माध्यम से उच्च मूल्य वर्ग के नोटों के विमुद्रीकरण और नकद लेन देन पर प्रतिबंध के साथ इसमें गिरावट की उम्मीद थी, मगर ऐसा नहीं हो सका। नोटबंदी के कुछ समय बाद तक इसमें गिरावट रही, लेकिन बाद में इसमें इजाफा होने लगा और ये अपने पुराने स्तर को पार कर गया। ये जीडीपी में नाममात्र की वृद्धि और तेजी से बढ़ते डिजिटल भुगतान के बावजूद वित्तीय वर्ष 2022 के अंत में पिछले चार वर्षों के रिकॉर्ड स्तर को पार कर गई। ये नोटबंदी के बाद सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के तौर पर प्रचलन में मुद्रा की वृद्धि को दिखाता है। इसके अलावा 2000 के दशक की तुलना में 2011-22 के दौरान जनता के पास उच्च नकदी और डिमांड डिपॉजिट अनुपात जनता द्वारा बढ़ी नकदी की मांग को दर्शाता है। वित्त वर्ष 2021 की तुलना में वित्त वर्ष 2022 के दौरान इन अनुपातों में मामूली सुधार हुआ है, क्योंकि वित्त वर्ष 2021 असामान्य वर्ष रहा था और जीडीपी में गिरावट आई थी। जमीनी स्थिति को देखते हुए इस साल भी डिजिटल भुगतान में वृद्धि के बावजूद नकदी की मांग में उतनी तेजी से गिरावट आने की संभावना नहीं है जितना कि नीति निर्माताओं ने अनुमान लगाया था। नकदी की बढ़ती मांग का दूसरा कारण इसका सहज प्रयोग लगता है। लाखों लोग दिन प्रतिदिन के व्यापारिक लेन देन के वित्त पोषण के लिए नकदी का इस्तेमाल करते हैं। मुख्य रूप से चीन से आयात के अवैध हिस्से की फाइनेंसिंग के लिए नकदी की जरूरत होती है, जो 2000 के दशक के मध्य से लगातार बढ़ी है। इसका जिक्र कई रिपोर्ट्स में किया गया है, जैसे राजस्व खुफिया निदेशालय की रिपोर्ट, वाणिज्य पर 145वीं संसदीय स्थायी समिति की रिपोर्ट यानी भारतीय उद्योग पर चीनी सामान का प्रभाव 2018, ग्लोबल फाइनेंशियल इंटीग्रिटी, वॉशिंगटन और Supreme Court को मिली विशेष जांच रिपोर्ट। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सीमा शुल्क अधिकारियों ने अप्रैल 2019 से दिसंबर 2020 तक अंडर इनवॉइसिंग के माध्यम से 16,000 करोड़ रुपए की कर चोरी का मामला पकड़ा है। इसके अलावा दोनों देशों से प्राप्त किए गए व्यापार डेटा के बीच भी विसंगतियां पाई गई हैं। नकारात्मक व्यापार ऋण की स्थिति भी इसके लिए जिम्मेदार कारक है। ये फर्मों द्वारा की गई तरलता में कमी को संतुलन में लाता है और व्यापार ऋण प्रवाह व इसकी औसत रीपेमेंट की गति को कम करता है। कम व्यापार ऋण की गति नकदी की मांग को बढ़ाता है। नोटबंदी से शुरू होने वाली घटनाओं की एक श्रृंखला से व्यापार ऋण संकट शुरू हो गया है। इसके बाद जीएसटी और कोविड की लहरों ने भी इस संकट को और तेज किया है। नकदी ने व्यापार ऋण पारिस्थितिकी तंत्र में भरोसे और भरोसे का संचार किया, जिससे नकद बिक्री के लिए एक मजबूत प्राथमिकता पैदा हुई। ये बात अलग है कि व्यापार ऋण के पुनर्भुगतान प्रवाह में अचानक गिरावट भी आई और इसके परिणाम स्वरूप विमुद्रीकरण के बाद लाखों दैनिक व्यापार ऋण आधारित लेन देन में गिरावट आई। ये अधिक तरलता को बनाए रखने और नकद बिक्री को मजबूत वरीयता देते हैं।
इसलिए हाल के वर्षों में नकदी का रिकॉर्ड इस्तेमाल किया गया है। अब इन सब के बाद ये देखना जरूरी है कि ऐसे में आगे की राह क्या हो सकती है। तो मौजूदा मौद्रिक नीति का निर्माण सिद्धांत पर अधिक जबकि व्यवहार पर कम आधारित है, लेकिन ये विकास को प्रभावित करने वाली जमीनी वास्तविकताओं की समझ से अलग है। अधिकारियों को इस बात पर अधिक गहराई से विचार करने की आवश्यकता है कि हालिया दिनों में डिजिटलीकरण, जीएसटी के माध्यम से अर्थव्यवस्था का औपचारीकरण और उच्च मुद्रा नोटों के विमुद्रीकरण, कम नकदी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए नीतिगत प्रयासों के बावजूद अर्थव्यवस्था में नकदी की तीव्रता क्यों बनी हुई है। अपने नीति निर्माण में इन्हें जमीनी हकीकत को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। जमीनी हकीकत को नजरअंदाज करने पर नीतियां गलत हो सकती हैं। इसका उदाहरण विमुद्रीकरण है, जिसने साल 2017 में अर्थव्यवस्था को काफी प्रभावित किया है। इसका उद्देश्य उच्च मूल्य वाले 500 और 1000 रुपए में जमा काले धन को बाहर निकालना था। वित्त वर्ष 2015-16 के दौरान उच्च मूल्य वाले इन नोटों का सीएजीआर यानी चक्रवृद्धि वार्षिक वृद्धि दर 24% थी। इस तरह के नकदी संचलन का बहुत कम हिस्सा घरेलू व्यापार नेटवर्क और विनिर्माण इकाइयों में फैला हुआ है, क्योंकि चीन से आयात हमारी नकदी संचलन का एक बड़ा हिस्सा कवर कर लेता है, जो गैर खाद्य खपत टोकरी, व्यापार और विनिर्माण संरचना में मौजूद है। इसलिए चीन से आयात में इस्तेमाल हो रहे नकदी को नियंत्रित करने की जरूरत है। इस व्यापार को औपचारिक बनाने की भी जरूरत है। बंदरगाहों पर ही जहां ऐसे माल प्रवेश करते हैं, आयातों की जांच और नियंत्रण करना एक बेहतर रणनीति हो सकती है। ये काले धन पर अंकुश लगाने में बेहतर काम कर सकता है। तो कुल मिलाकर सार ये है कि विमुद्रीकरण उच्च सामाजिक आर्थिक लागतों की कीमत पर की गई और इसके बाद भी चलन में उच्च नकदी की वापसी हुई है। सरकार और उसके अधिकारियों को इस संदर्भ में अपनी नीतियों की समीक्षा करनी चाहिए। चलिए अब नोट करते हैं आज का सवाल। तो सवाल है, करेंसी इन सर्कुलेशन क्या होता है? क्या कारण है कि सरकार के कई उपायों के बावजूद वर्तमान में इसमें वृद्धि दर्ज की गई है? चर्चा कीजिए।